स्लाम उलेकुम व्यूवर्स क्या हाल हैं वेलकम टू मेडिशन वर्ड पीके विड डॉक्टर एहमत सल्मान नाजरीन उमीद करता हूं आप सब खेर खेरियत से होंगे नाजरीन रिसेंटली एक इंजेक्शन डाइबिटीज मलाइटस टाइप वन से रिलेटिड एफडिये ने अप्रूव किया लेकिन रिसेंटली मुझे पाकिस्तानी सोशल मीडिया पे और कुछ यूट्यूब चैनल्स पे ये अफवाहें देखने को मिली के जी नया सो मैंने यह सोचा कि आप लोगों को थोड़ा सा ब्रीफ करता चलूं कि यह इंजेक्शन क्या है और यह किस लिए रिजिस्टर किया गया है और काइंडली ऐसी अफवाओं पर बिल्कुल बिलीव ना करें सो व्यूवर्स आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे अगर मैं आ प्रूव किया है और इसमें एक्टिव क्या है टेपलीज्यू मैप ठीक है व्यूवर्स और इस इंजेक्शन के आने के साथ ही अफवाओं गर्दिश करना शुरू हो गई खास तोर पर पाकिस्तानी मीडिया में बहुत से लोगों को अपनी व्यूवर्शिप पढ़ाने के लिए इस तरह की क्या कहते हैं वह कहेंगे जूट प्रोपेगेट किया जाता है कि इससे शुगर बिलकुल ट्रीट हो जाती है और पर्मेनेटली शुगर का इलाज आ गया है तो व्यूवर्स शुगर की जैसा के मैंने वीडियो भी बनाई थी आप मेरे चैनल पे भी देख स और टाइप टू डाइबटीज अब इन में फर्क क्या है वो आप मेरी वीडियो में जाकर देख सकते हैं तो पहली किसम जो शुगर की है टाइप वन डाइबटीज वो कम उम्मरी में स्टार्ट होती है और इसका इलाज सिरफ इंसुलीन है क्योंके बोडी में इंसुलीन ब गवाई है जो टिजायल के नाम से ब्रेंड रिजिस्टर किया गया है टेपलिजू मैप सिर्फ पहली किसम जो के यानि के टाइप वन डाइबटीज मलाइटस है उसके लिए इस्तमाल की जाती है और इसी के लिए ये रिजिस्टर हुई है इस इंजेक्शन के इस्तमाल के ब रही है इसका प्रॉपर यूजिज क्या है इंडिकेशन क्या है ये इंजेक्शन किसी भी तोर पर शुगर की किसी भी किसम को मुकमल तोर पे खतम नहीं करता लहाज़ा शुगर के तमाम मरीज अपना इलाज जारी रखें और जैसा कि मैंने बताया यह जूट और अफवाहे थी कि ट्रीट हो जेगा पका पर्मनेंटली इलाज हो जेगा ऐसी कोई बात नहीं है जो मरीज पहले से ही इंसुलीन थेरापी ले रही है वो इसको कंटीन्यू रखें और टाइप वन के लिए मैंने आपको बताया कि यह रिजिस्टर की गई है और उसकी शिदत से भी बचा अब यह चीज आपको बताता चलूँ के सबसे पहले यह इंजेक्शन जो के रिजिस्टर हुआ है इस एक इंजेक्शन की कीमत 13,850 डॉलर मुकरर की गई है क्योंकि डैफिनेटली जो भी निया रिसर्च ब्रेंड होता है उस पे अर्बों रुपे इंवेस्ट करके वो बना पही जाती है। इसलिए जो रिसर्च ब्रेंड होता है उसकी कीमत बहुत जादा होती है। इसी वजह से यह भी दुनिया में निया compelling है, निया रिसर्च ब्रेंड है। तो इसकी 13,850 डॉलर इसकी कीमत है और एक पेशन्ट को ये 14 इंजेक्शन लगते हैं और 14 इंजेक्शन की कीमत 1,93,900 डॉलर बनती है जो के बहुत महिंगा इलाज है और अभी पाकिस्तान में है भी नहीं तो शुगर के मरीजों के लिए मश्वरा कि आप सिरफ मतवाजन घिजा और अच्छी खुराक बैलनस डाइट के साथ वाग के साथ और एकसरसाइस के साथ ही अपनी शुगर को बेहतरीन मैनेज कर सकते हैं उसके इलावा आपकी सपोर्ट के लिए मैडिसन्स जो के टैबलेट् जाती है और इससे आप बेहतरीन मैनेज कर सकते हैं अपनी शुगर को लहाजा ये वीडियो बनाना बहुत इंपोर्टन था आप लोगों के साथ इंफोर्मेशन शेयर करना बहुत जरूरी था क्योंकि आप जिदर भी देखेंगे काफी आपको सोशल मीडिया पे और यूट इंटिकेटिड न्यूज आपके साथ शेयर करना जरूरी था अगर आपको वीडियो मेरी पसंद आई है तो आप तमाम डाइबेटिक पेशन्स के साथ मेरी वीडियो जरूर शेयर करें और इसी तरह की मैडिसन वर्ड से जुड़ी तमाम अपडेट्स पाकिस्तान में मैडि के लावा आप किसी भी मैडिसन का प्रॉपर डोजेज हाउ टू यूज साइड उफेट्स आप इस चैनल पर अथन्टिकेटिड डेटा के साथ देख सकते हैं दौाओं में याद रखिएगा अल्ला हाफिज